ईश्वर ने हर मनुष्य को दी है जन्मपत्री। ऐसे अभी देखें भविष्य, इसे ऐसे पढ़ें। ब्रह्मा द्वारा निर्मित जन्मपत्री है हाथ। हाथ ऐसी जन्मपत्री है जिसे स्वयं ब्रह्म ने निर्मित किया है, जो कभी नष्ट नहीं होती है। इस जन्मपत्री में त्रुटि भी नहीं पाई जाती है। स्वयं ब्रह्मा ने इस जन्मपत्री में रेखाएं बनाई हैं एवं ग्रह स्पष्ट किए हैं। ये आजीवन सुरक्षित एवं साथ रहती है। कहा जाता है कि पूर्व काल में शंकर जी के आशीर्वाद से उनके ज्येष्ठ पुत्र स्वामी कार्तिकेय ने जनमानस की भलाई के लिए हस्तरेखा शास्त्र की रचना की थी। जब ये शास्त्र पूरा होने को आया तो गणेश जी ने आवेश में आकर ये पुस्तक समुद्र में फेंक दी। शंकर जी ने समुद्र से आग्रह किया कि वे हस्तलिपि वापस करें। समुद्र ने उन प्रतिलिपियों को शंकर जी को वापस किया और शंकर जी ने तब से उसे समुद्रिक शास्त्र के नाम से प्रचलित किया। इस शास्त्र में हस्तरेखा शास्त्र के अतिरिक्त संपूर्ण शरीर द्वारा भविष्य कथन के बारे में बताया गया है। समुद्रिक शास्त्र को लोग हस्तरेखा शास्त्र के नाम से अधिक जानते हैं। ज्योतिष एवं हस्तरेखा विज्ञान के अठारह प्रवर्तक हुए हैं, जो निम्न है: सूर्य, पितामह, व्यास, वशिष्ठ, अत्रि, पराशर, कश्यप, नारद, गर्ग, मरीचि, मनु, अंगिरा, लोमश, पुलिश, च्यवन, यवन, भृगु एवं शौनक। भारतीय समुद्र शास्त्र के बारे में यूरोप के अनेक हस्तरेखा विद्वानों ने भी चर्चा की है। मनुष्य के जीवन में बनने बिगड़ने की रेखाओं, हथेली में विद्यमान पर्वतों, पोरों, चिन्हों आदि की भूमिका अहम होती है। इन सब का ज्ञान हमें हस्त सामुद्रिक शास्त्र में मिलता है। विद्वानों का मानना है कि हस्तरेखाएं स्थिर हैं, कभी बदलती नहीं, परंतु वैज्ञानिक खोजों से स्पष्ट हो चुका है कि रेखाएं परिवर्तनशील होती हैं। विवाह एवं वैवाहिक जीवन की स्थिति पता लगाने के लिए कुछ विद्वान छोटी उंगली के नीचे स्थित बुध पर्वत की रेखाओं का विश्लेषण करते हैं।
तो कुछ अन्य शुक्र पर्वत से। कुछ विद्वानों का मानना है कि ये वास्तव में विवाह रेखाएं नहीं हैं, बल्कि ये जीवन को विभक्त करने वाली रेखाएं हैं। विवाह भी जीवन को दो भागों में बांट देता है, एक विवाह पूर्व का और दूसरा विवाह बाद का। आइए जानते हैं हस्तरेखा की कुछ प्रमुख बातें। पहले विवाह में यदि किसी रेखा में से कोई रेखा निकलकर नीचे की ओर आ जाए या नीचे की ओर झुके तो उसका फल प्रतिकूल होता है या कमी आती है। इसके विपरीत ऐसी कोई रेखा ऊपर की ओर जाए तो फल में वृद्धि होती है। जंजीरनुमा रेखा अशुभ फल देती है। यदि विवाह रेखा जो बुध पर्वत पर होती है जंजीरनुमा हो तो प्रेम प्यार में असफलता का मुंह देखना पड़ता है। यदि विवाह रेखा जंजीरनुमा हो तो व्यक्ति अस्थिर बुद्धि वाला अथवा पागल हो सकता है। लहरदार रेखा अशुभ मानी गई है। ऐसी रेखाएं शुभ फल प्रदान नहीं करती हैं। रेखा अगर कहीं पतली और कहीं मोटी हो तो रेखा अशुभ होती है। ऐसी रेखा वाला व्यक्ति बार बार धोखा खाता है तथा सफलता असफलता के बीच झूलता रहता है। जीवन रेखा के अतिरिक्त यदि कोई अन्य रेखा अपने आखिरी सिरे तक पहुंचकर दो भागों में बटी हो तो वह अत्यंत प्रभावी तथा श्रेष्ठ फल देने वाली होती है। परंतु यदि रेखा हृदय रेखा दो भागों में बटी हो तो व्यक्ति को हृदय रोग की संभावना रहती है। यदि प्रणय रेखा से कोई रेखा निकलकर ऊपर की ओर जाए तो प्रेम में सफलता और सुंदर पति अथवा पत्नी की प्राप्ति होती है। परंतु यदि नीचे की ओर रुख करें तो प्रेम में असफलता मिलती है तथा पति व पत्नी को अस्वस्थता का सामना करना पड़ता है। व्यवसाय एवं नौकरी के निर्धारण के लिए शनि, सूर्य, बुध एवं गुरु पर्वत गुरु के पर्वतों की स्थिति का विश्लेषण किया जाता है। बुध रेखा को व्यवसाय तथा उद्योग रेखा भी कहते हैं। हाथ में ये रेखा होती है, वे यदि उद्योग या व्यवसाय से संबंधित नहीं होते तो भी उनकी मित्रता व्यवसायियों उद्योगियों से आवश्यक रहती है।
प्रशासनिक अधिकारियों का गुरु पर्वत पुष्ट एवं उभरा हुआ होता है। मंगल पर्वत पर रेखाओं का होना दौड़ धूप का परिचायक होता है। जिन लोगों के मंगल पर्वत पर रेखाएं होती हैं वे पुलिस विभाग में कार्य करते हैं या उससे संबंधित रहते हैं। शुक्र पर्वत से निकली रेखा से यदि इसका संबंध हो तो प्रेम प्रसंगों के कारण विदेश यात्रा होती है। गुरु या चंद्र पर्वत से निकली रेखाएं यदि छोटी छोटी व ऊर्ध्वगामी हो तो शोध कार्यों या गोष्ठियों एवं अध्ययन हेतु विदेश यात्रा करनी पड़ती है। उंगलियां सीधी या पतली हों, हृदय रेखा सीधे बृहस्पति से नीचे जाकर खत्म हो तो भाग्य रेखा एक से अधिक हो, सभी ग्रह उन्नत हों तो जातक करोड़पति होता है। मनुष्य की हथेली एक ऐसे मानचित्र की भांति समझिए कि उसमें आने वाले हर दृश्य के अनुसार अपनी भावी जीवन को देखते हैं। इससे हम अपनी आयु को भी देखते हैं। आयु को देखने के लिए हमें जीवन रेखा को भी देखना चाहिए। जीवन रेखा लंबी, तंग व गहरी होनी चाहिए, चौड़ी कदापि नहीं होनी चाहिए। गहरी और अच्छी जीवन रेखा हमारी प्राण शक्ति को और ताकत को बढ़ाती है। हमारी जीवन रेखा पर जीवन की अवधि, रोग और मृत्यु अंकित होते हैं और अन्य रेखाओं से जो पूर्वाभास प्राप्त होता है उसकी पुष्टि भी जीवन रेखा ही करती है। हाथ में मंगल ग्रह पर बहुत अधिक रेखाएं होने से पेट से संबंधित रोग अधिक होते हैं। मंगल से निकली रेखाएं यदि जीवन और मस्तिष्क रेखाओं को पार कर जाएं तो वह शनि भी बैठा हो तो किसी बड़े रोग की संभावना रहती है। मंगल ग्रह पर बड़े बड़े क्रॉस हों और बवासीर तो बवासीर की संभावना रहती है। इस रोग की जांच के लिए शनि ग्रह की स्थिति देखना भी आवश्यक है। किसी स्त्री के मंगल पर ग्रह पर मोटी मोटी आड़ी रेखाएं हो व शनि दबा हो और तो उसके गर्भपात या गर्भ से संबंधित रोग होने की संभावना रहती है। जीवन रेखा टूटी हो तो गर्भाशय तथा मासिक धर्म संबंधी रोग होने की संभावना रहती है।
उन्हें शरीर टूटा टूटा लगता है। हाथ नर्म हो और गुरु की उंगली छोटी हो तो गर्भ नहीं ठहरता। शनि के नीचे की रेखा जीवन रेखा पर द्वीप हो और उस द्वीप से निकलकर कोई रेखा ऊपर की ओर जाती हो तो व्यक्ति को खांसी हो सकती है। रेखाओं की ये स्थिति फेफड़ों को कमजोर बनाने की भी सूचक है। मस्तिष्क और हृदय रेखाओं में द्वीप हो तथा हथेली सख्त हो तो ये स्थिति सर्वाइकल संबंधी रोग की सूचक है। मस्तिष्क रेखा की छोटी छोटी रेखाएं काटती हों तो व्यक्ति सिर दर्द से पीड़ित हो सकता है। ये रेखा पतली और उसे काटने वाली गहरी रेखा हो तो व्यक्ति को मस्तिष्क ज्वर भी हो सकता है। बाएं हाथ की मस्तिष्क रेखा सबल और दाएं हाथ की दुर्बल हो तो व्यक्ति को व्यक्ति का दिमाग कमजोर होता है और ऐसी स्थिति में दिमाग से अधिक काम लेना घातक हो सकता है। सो दोस्तों, आपको मेरी ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताएं। यदि आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक अथवा सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद सहित मैं सिमी दुआ, आपका दिन शुभ हो।